जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्यायनो राजविद्या राजकुहे योग श्लोक तैंतीस खिंपुनाह ब्राहमनाह पुन्याह भक्ता राजर्शयह तधा अनिथ्यम असुखं लोकं इमां प्राप्या भजस्वमाम वूम गीताचार एश्रक्रिष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को राजविद्या राजगुहे योग सिखा रहे हैं परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन मैंने कहा है यहां तक की अनिकाश पापियों को भी मोक्ष या परमपद प्राप्थ होने का आस्वाशन दिया जाता है अगर उनके पास मेरे प्रती अनन्य भक्ती की अविभाजित भक्ती हो जब मैंने ऐसा कहा तो धरमात्मा लोगों, भक्तों, निरंतर मेरा ध्यान करने वाले ब्रामणों और मेरी सेवा के रूप में जन्ता की सेवा करने वाले राजाओं के बारे में क्या कहा जाए वे मेरे प्रती अनन्य भक्ती में सनलग न होकर परमपद या सर्वुच गंतव्य प्राप्त करने के प्रती और भी अधिक आस्वस्त है अर्जन अब तुम इस दुनिया में हो जो अस्थाई और आनन्दहीन है इसलिए अपने आपको अनन्य भक्ती या असिमित सास्वत सुख के स्वामी मेरे प्रती द्रण भक्ती में सनलग न करो इस तरह श्रकृष्ण परमात्मा स्पष्ट कर रहे हैं कि किवल उनके प्रती अनन्य भक्ती होना ही परियाप्त है जो मनुष्यों के गंतव्य की सर्वुच प्राप्ती के लिए मुख्य बात है श्रीक्रिष्ण परमात्मा की सिख्छाओं पर ध्यान करते हुए आए हम अनद्य भक्ति या श्रीक्रिष्ण परमात्मा के प्रती अविबाजित भक्ति को विक्सित करें और श्रीक्रिष्ण परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रूप में दोहराने का प्रयास करें किम्पुनर ब्राह्मनाह पुन्याह भक्ताराजर्षयस्तधा अनित्यमसुकं लोकं इमंप्राप्य भजस्वमाम स्रीमन नारायना करिश्ये वचनम्तवा श्रीमत भगवद गीता का संपून्द सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में 8 कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्ण कहते हैं मुझे वे लोग पसंद है जो इन 8 बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूँगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून्द भगवद गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आएए पर्मात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो पर्मात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याय हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आए हम सभी श्रीकृष्ण की सुंदर चेहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद कानुभव करें जै श्रीमन नारायन ये है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूँगा और आपके बारे में सोचूँगा हमारा दूसरा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने सला दी मैं हमेशा आपका भक्त रहूँगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूँगा हमारा चौथा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कार करूँगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके शब्द याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रति समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं, मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा किये और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य शब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अपरिचित है कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पूजा है आएए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे श्रीमन नारायन करिशे वचनमतव जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं श्री कृष्णार पन्नस्तू जै श्रीमन नारायन किंपुनाह ब्राह्मनाह पुन्याह भक्ता राजर्शयह तधा अनित्यम असुखं लोकं इमंप्राप्या भजस्वमाम वूम् किंपुनर ब्राह्मनाह पुन्याह भक्ता राजर्शयह तधा अनित्यम असुखं लोकं इमंप्राप्या भजस्वमाम श्रीमन नारायन करिश्गे वचनम तब जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश अनुरोध हम अपने जीवन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायन स्थरम का पाठ करें नारायन स्थरम प्राप्त करने के लिए नारायन स्थरम वेबसाइट पर जाएं जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और ईमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान की गई ईमेल पर आपको नारायन स्थरम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन स्थरम कहा जाता है हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है जब 24,000 भकतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन स्थरम को पढ़ते या सुनते है संपूर्ण रमायन परायन की एक माला श्रीमत भगवद गीता परायन की 33 माला श्री विश्णु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्थरम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन